क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणकालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणकालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। Siddh Sadhak Parivar के इस चैनल में आपको स्वागत है। चैनल में गुप्त से गुप्त दुर्लभ साधनाएं चल रहे हैं, जानने योग्य बातों पर चर्चाएं भी होते आ रहे हैं, साथ ही साथ शक्तिशाली से अति तीव्र शक्तिशाली टोटके भी दिए जा रहे हैं। तो आज के साधनाओं वाले इस कड़ी में हम बात करेंगे नारायणाक्षी साधना के विषय में तथा पूर्ण साधना विधान बताएंगे, ताकि आगे चलकर आप सफलतापूर्वक इस साधना को संपन्न कर सकें। यह एक ऐसा साधना है भगवान विष्णु जी के जो पुरुष तत्व को प्रकट करते हैं, जिनके साथ प्रकृति लक्ष्मी जी सहचरी रहती हैं। और हमारी माने तो प्रत्येक पुरुष इस साधना को अवश्य संपन्न करे। यह साधना को श्री कृष्ण जी के आज्ञा से युधिष्ठिर जी ने वनवास काल में संपन्न की, जिसके प्रभाव से पांडव महाभारत युद्ध में विजय हुए और अन्याय के पराजित कर न्याय धर्म का राज्य स्थापित कर सके। यही साधना का प्रभाव है। इस साधना के विषय में एक बात अवश्य हम कहना चाहेंगे, जो व्यक्ति इस साधना को संपन्न कर लेता है वह स्वयं नारायण जी के समान चेतनावान, क्षमतावान हो जाता है। उसकी सभी इंद्रियां पूर्णतः जागृत हो जाते हैं और हर क्षण गतिशील रहते हैं, जिसके फलस्वरूप वह आसानी से किसी भी क्षेत्र में सफलता अर्जित कर लेता है। और इस साधना को संपन्न करने से जीवन में क्या-क्या परिवर्तन आपको आ सकते हैं, ये हम आपको बताने वाले हैं। नंबर एक में घर में लक्ष्मी जी का चीर निवास रहता है, क्योंकि जहाँ नारायण है वहाँ लक्ष्मी जी होते ही हैं। और इस प्रकार से किसी प्रकार की कमी कठिनाई उसके जीवन में नहीं आ पाता है और वह आनंद का जीवन जीता है। उसके सभी शत्रु समाप्त हो जाते हैं। अगर कोई मुकदमा चल रहा हो तो उसका निर्णय उसी के पक्ष में ही हो जाता है। व्यक्ति अगर रोगी हो तो भयंकर रोग कुछ ही दिनों में अंदर जड़ मूल से नष्ट हो जाता है और व्यक्ति प्रसन्नचित्त होकर स्वस्थ जीवन जीने लगता है।
व्यक्ति के अंदर के सभी विकार, कुत्सित भावनाएं नष्ट हो जाते हैं और उसका मन पूर्णतः निर्मल हो जाता है। इस प्रकार से वह चाहे किसी भी वातावरण में रहे, उससे अछूता रहता हुआ एक दिव्य पथ की ओर अग्रसर होने लग जाता है। सीधे शब्द में अगर कहें, जहाँ वह भौतिकता में श्रेष्ठता प्राप्त करता है तो वहीं आध्यात्म की ऊंचाइयों को भी प्राप्त कर लेता है। उस व्यक्ति में सम्मोहन व्याप्त हो जाता है उसमें, और उससे मिलने वाले हर व्यक्ति उसकी ओर स्वतः ही आकृष्ट हो जाता है। आने वाले समय के बारे में उससे पहले ही ज्ञान हो जाता है, जिससे कि वह फिर उसी के अनुसार कार्य करने लगता है। नारायणाक्षी का अर्थ है कि दिव्य दृष्टि प्राप्त हो जाना। और इसके अलावा भी इस साधना को संपन्न करने से व्यक्ति पारिवारिक एवं सामाजिक दोनों ही पक्षों में सफलता युक्त होता है और उसे सहज ही यश, मान, प्रतिष्ठा, प्रेम आदि प्राप्त होने लग जाते हैं। ये इतना एक अत्यंत ही सुंदर मनोहर साधना है। और अब हम बात करेंगे साधना विधान के विषय में। यह साधना आप अनंत चतुर्दशी को संपन्न कर सकते हैं या फिर किसी भी गुरुवार को संपन्न कर सकते हैं। यह एक रात्रिकालीन साधना है। इसके लिए साधक को नारायणाक्षी दिव्य यंत्र चाहिए, लोचन एवं नारायणाक्षी माल्य की आवश्यकता होता है। सर्वप्रथम साधक क्या करेगा? साधक स्नान करने के पश्चात रात्रि में 10 बजे स्वच्छ श्वेत वस्त्र धारण कर उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठें। अपने सामने बाजोट पर सफेद वस्त्र बिछाकर कुमकुम से आंख की आकृति बनाकर उस पर नारायणाक्षी यंत्र को स्थापित करें और यंत्र का विधिवत पंचोपचार पूजन करें। उसके पश्चात नारायण जी का ध्यान अवश्य करें और ध्यान आप इस मंत्र के साथ करें। धीरे धीरे कहेंगे, इस मंत्र के साथ आप ध्यान करें। करुणापरायण पदम श्रुति शास्त्र सारम ध्यायामि सत्यार्थम परम प्रसन्नम तम चिंतयामि सततम भवरोग वैद्यम नमो अस्तु नारायण देवदेवम। इस ध्यान के पश्चात आप थोड़ी 2 मिनट या 5 मिनट नारायण जी का स्वरूप का आप आंख बंद करके चिंतन करें। उसके बाद यंत्र पर लोचन अर्पित करें। साधना में सफलता के लिए प्रार्थना करें। अगर कोई विशेष मनोकामना हो तो उसका उच्चारण भी उसी समय अवश्य करें। और तत्पश्चात नारायणाक्षी माल्य से जो तीव्र मंत्र नारायण जी के देने जा रहे हैं उस मंत्र का 21 माला केवल जाप करें। और मंत्र ऐसा है, ओम ह्रीं नमो नारायण अनंताय श्रीम ओम नमः। यह एक एक दिवसीय साधना है। साधना के उपरांत यंत्र, माला तथा गुटिका को किसी विष्णु मंदिर अथवा जलाशय में अर्पित करें। ऐसा करने से साधना फलीभूत होता है और जो जो लाभ हम बताए वो भी धीरे धीरे साधक के जीवन में आना शुरू हो जाता है। जिनको यह नारायण जी का दिव्य साधना संपन्न करना हो वो हमें हमारा ईमेल आईडी दिया हुआ है, हमें ईमेल में संपर्क करें, उनका पूर्ण मार्गदर्शन कर दिया जाएगा। साथ ही साथ साधना में व्यवहार होने वाले नारायणाक्षी दिव्य यंत्र, लोचन एवं नारायणाक्षी माल्य का भी उनके पास पहुंचा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। केवल जिनको यह साधना संपन्न करना है वही हमें ईमेल करें। और साथ में जिनको यह साधना की आवश्यक हो उन्हें ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। आज के लिए इतना ही था। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे कहे हुए बातों का, दिए हुए मंत्रों का सम्मान भी बना रहे। ओम क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 दक्षिणा कालिके क्रीम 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 ह्रीं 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 हुम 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 स्वाहा। माँ दक्षिणा कालिके नमः। प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव, प्रसन्न वरदो भव। जय siddhsadhakparivar.